Hi frnds, आप सभी का स्वागत है आपके अपने cooking channel पे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं आलू का भरता, जिसे कि नॉर्मली आप आलू के चोखे के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते और रेसिपी को कर लेते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉर्मली मैंने आलू लिए हैं। आलू को वॉश कर लेना, वॉश करने के बाद इसका छिलका उतार के इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। दूसरी तरफ हमने कढ़ाई रखी है और कढ़ाई के अंदर मैंने अजवाइन डाला है। इसे हम बिना लहसुन प्याज के बनाने वाले हैं। तो अजवाइन अच्छे से तड़क जाए, देख सकते हैं बहुत प्यारी खुशबू आनी स्टार्ट हो चुकी है। तो इसके अंदर जो हमने आलू कट करके रखे थे वो ऐड कर देंगे। ये देखिए नॉर्मली नॉर्मल जो हम छोटे साइज़ में आलू कट करते हैं भुजिया बनाने के लिए, वैसे ही हमने बनाना है। तो आलू को मैं इसके अंदर मिक्स कर दूंगी और दो से तीन मिनट तक फुल फ्लेम के ऊपर ही हम इसको भुनने देंगे। दो से तीन मिनट होने के बाद ही मैं इसके अंदर जो है मसाले ऐड कर दूँगी। तो मसाले भी बहुत सिंपल से हैं डेली यूज़ के। नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे इसके अंदर, हल्दी पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और इसके बाद अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। मिक्स करने के बाद हम चार से पाँच मिनट तक इसको धीमी आंच पे पकाएंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा कलर और टेस्ट के लिए इसके अंदर हमने हरी मिर्च को छोटे छोटे पीसेस में कट किया है, वो डाल देना है मसालों के साथ ही। तो यहाँ पर मैं मसालों को ऐड कर रही हूँ। मसाले ऐड करने के बाद फिर हम इसको धीमी आंच पे बनाएंगे पाँच मिनट तक। तो ये देखिए मैं एक एक करके सारे मसाले ऐड कर रही हूँ। झटपट से ये रेसिपी बन जाती है और चावल दाल के साथ आपके लंच की टेबल पे और डिनर के टेबल पे आपके खाने को पूरा फुल कंप्लीट करती है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। एक बार ज़रूर इस तरीके से बना के देखिए, आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। सिंपल, टेस्टी और बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाती है। तो ये देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। आप इसका कलर टेक्सचर देख सकते हैं। मिक्स करने के बाद बस आपको धीमी आंच पे पकाना है और पकाने के बाद फिर खाने के लिए तैयारी कर लेनी है। तो इसको हम ढक देंगे और ढक के पकाएंगे। दो से ढाई मिनट के बाद हम एक बार इसको चला लेंगे और दो से ढाई मिनट के लिए फिर पका लेंगे। यानी कि टोटल पाँच से छः मिनट के अंदर ये सब्जी हमारी बनके तैयार हो जाती है। इसके साथ आप बाकी के काम भी कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये रेसिपी, ये देख सकते हैं। और चावल दाल के साथ बहुत मज़ा आता है इसको खाने में, आलू का चोखा। तो ये देख सकते तो यहाँ पर हमारी सब्जी जो है वो बन चुकी है। ये देखिए धीमे आंच पे पाँच मिनट के बाद कुछ इस तरीके का लुक है। तो आपको इसको कड़छी की हेल्प से ही मैश कर लेना है और मैश करने के वक्त यहाँ पर हमने एक चम्मच जो है अमचूर पाउडर का यूज़ किया है टेस्ट और फ्लेवर के लिए। बनने के बाद सब्जी को यूज़ किया जाता है और एक मिनट बस गैस की नॉब को हम ऑन रखेंगे, उसके बाद ऑफ़ कर देंगे। सब्जी हमारी जो है वो बन चुकी है। इसको भी हमने मैश करना है। जिस तरह हमें आलू उबालने के बाद हम मैश करते हैं ना, वैसे ही इसको मैश करना है। और देख सकते हैं इसका लुक टेक्सचर बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगती है ये टेस्ट टेस्टी और बहुत ज़्यादा चटपटी सी सब्जी। और आप इसे बच्चों के लंच के लिए भी बना के दे सकते हैं।
समोसे की स्टफिंग के रूप में यूज़ कर सकते हैं, आलू के परांठे के स्टफिंग के रूप में यूज़ कर सकते हैं। मतलब बहुत तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं और अपने लंच और डिनर में अपनी प्लेट को कंप्लीट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसे चावल दाल के साथ बनाने वाले हैं लंच के लिए। तो जल्दी से आ जाइए और टेस्ट करें, टेस्ट करके बताएँ। और हाँ, ये सब्ज़ी को मैश करने के बाद ना इसमें हम चूर पाउडर का फ्लेवर ज़रूर ऐड करें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और गरम मसाला मैंने इसके अंदर आधा चम्मच यूज़ किया है, उसे आप अपनी पसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। मैंने इसके अंदर गरम मसाले को यूज़ किया है क्योंकि उससे थोड़ा कलर इसका बहुत प्यारा सा आता है। तो आप इसे टेस्ट कीजिए, टेस्ट करके अपना फीडबैक दीजिए। तब तक मैं एक newrecipe के साथ आती हूँ। तब तक के लिए thanks for watching.